सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। तो चलिए poshan tracker ऐप में एक बार फिर से आप सभी के लिए एक न्यू अपडेट आ चुका है। ये जो अपडेट है वो 15.5 वाला अपडेट यहाँ पे आप लोगों को देखने को मिलेगा और इसमें आप लोगों के लिए चार ऐसे महत्वपूर्ण बदलाव किए गए हैं जो आप सभी anganbadi बहनों को जानना काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि ये बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट आप लोगों को देखने को मिलेगा। उससे पहले मैं आपको यहाँ पे बता दूँ कि अगर आप लोग poshan tracker ऐप में किसी बेनिफिशरी या किसी लाभार्थी को आप लोग डिलीट करना चाहते हैं, जो कोई एक्स्ट्रा लाभार्थी जुड़ गया हुआ है या किसी प्रकार का जो लाभार्थी है उसको अगर आप लोग डिलीट करना चाहते हैं तो आप लोग 15.5 को अपडेट करने से पहले ही उसको डिलीट कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पे जो 15.5 का अपडेट आया है इसमें एक अपडेट ये भी है कि अगर आप लोग किसी लाभार्थी को डिलीट करना चाहते हैं तो 15.5 के बाद आप लोग डिलीट नहीं कर पाएंगे, वो ऑप्शन poshan tracker ऐप से हटा दिया गया है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण अपडेट है, आप लोग इस वीडियो में बने रहिए। चलिए हम आपको दिखाते हैं और क्या-क्या बदलाव हुए हैं। उससे पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर इस वीडियो से आप लोगों को जानकारी मिलती है तो इस वीडियो को आप लोग लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करके घंटी के बेल नोटिफिकेशन जरूर दबाइएगा ताकि हमारा जो भी वीडियो है उसका नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चलिए चलते हैं अब यहाँ पे प्ले स्टोर में और आपको दिखाते हैं कि और क्या-क्या यहाँ पे बदलाव होने जा रहा है। तो आप लोगों को क्या करना है, यहाँ पे प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको इस प्रकार से इंटरफेस देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आपको अपडेट करने का ऑप्शन भी आ जाएगा। तो आप लोग सिंपली यहाँ से सभी anganbadi सेविकाएं यहाँ से अपडेट कर लेंगी। और यहाँ पे चलिए जो एरो का निशान आप लोग देख रहे हैं इस पे आप लोग क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जैसे ही आप लोग क्लिक करेंगे तो देखिए फर्स्ट अपडेट क्या दिखा रहा है, removed delete beneficiary option from A W W, यानी कि जो जो भी anganbadi सेविकाएं poshan tracker ऐप को यूज़ करती हैं तो उन सभी के poshan tracker ऐप से जो बेनिफिशरी डिलीट करने का जो ऑप्शन है उसको हटा दिया गया है। दूसरा अपडेट क्या है, adolescent girls displayed only for aspirational district only, यानी कि जो किशोरी लड़कियां हैं उनका भी यहाँ पे आपको डिस्प्लेड यानी कि आपके poshan tracker ऐप में ऑप्शन नहीं दिखाएगा। और यहाँ पे कुछ ऐसे एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट हैं जहाँ पर इस एडोलसेंट गर्ल्स का ऑप्शन शो करेगा। उसके बाद यहाँ पे तीसरा अपडेट है, month of pregnancy field removed in pregnant women screen, यानी कि जो आप लोग गर्भवती महिला में जाके जो न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन होता है वहाँ पे जाके आप लोग गर्भवती महिला का जो, अ, मंथ ऑफ डिलीवरी आप लोग वहाँ पर सेलेक्ट करते थे, एक माह, दो माह, तीन माह, तो इस प्रकार का जो वहाँ पे ऑप्शन था उसको भी वहाँ से रिमूव्ड कर दिया गया है। चौथा ऑप्शन क्या है, चौथा ऑप्शन है beneficiary new box UL एडेड, यानी कि जो चौथा अपडेट है ये आप लोगों को जो वहाँ पे मॉड्यूल्स दिखाई दे रहे थे उसमें आपको बहुत ही बेहतरीन मॉड्यूल्स में कन्वर्ट कर दिया गया है। चलिए इन चारों मॉड्यूल्स को हम लोग बारी-बारी से poshan tracker ऐप में चल के देख लेते हैं और आप लोगों को उसमें पूरी जानकारी भी समझा देते हैं। तो चलिए अब हम लोग poshan tracker ऐप को अपडेट कर लेते हैं और अपडेट करने के बाद जो poshan tracker ऐप ओपन होगा वो किस प्रकार से ओपन होगा और जो हमने आपको जानकारी दी है सभी को हम दिखाएंगे कि कहाँ पे क्या-क्या बदलाव हुआ है। ये क्लिक करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि हमने इसको अपडेट कर लिया है और अपडेट करने के बाद इसको ओपन कर लेंगे। अगर आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को आप लोग लाइक ज़रूर करिएगा। चलिए यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा poshan tracker ऐप अब अपडेट होके ओपन हो चुका है। चलिए अब पहले अपडेट की ओर बढ़ते हैं। जैसा कि यहाँ पे लाभार्थी वाले पे क्लिक करेंगे और पहला अपडेट था कि डिलीट बेनिफिशरीज वाला जो ऑप्शन है उसको हटा दिया गया है। तो चलिए देख लेते हैं। जैसा कि यहाँ पे हम छः माह से तीन साल वाले बच्चों की कैटेगरी को ओपन किए हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे जो थ्री डॉट का ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं इस पे हम लोग क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे सबसे नीचे यहाँ पे देख सकते हैं एक दो तीन चार और पांचवा जो ऑप्शन था यहाँ पे डिलीट बेनिफिशरी, उस डिलीट बेनिफिशरी का ऑप्शन यहाँ से हटा दिया गया है। तो इस प्रकार से आप लोगों का ये पहला अपडेट है और जो कि यहाँ पे डिलीट बेनिफिशरी वाला जो ऑप्शन है उसको poshan tracker ऐप से हटा दिया गया है। ठीक है, इस प्रकार से आप लोग यहाँ पे देख पाएंगे। और अपडेट करने से पहले जो हमने आपको बताया था कि जी अगर किसी भी लाभार्थी को आप लोग डिलीट करना चाहते हैं तो अपडेट करने से पहले ही उसको डिलीट कर लेंगे। पहले रजिस्ट्रेशन करते थे तो यहाँ पे एक ऑप्शन पूछा जाता था कि यह गर्भवती महिला कितने महीनों से गर्भवती है, एक दो तीन चार, इस प्रकार से नौ मंथ का यहाँ पे ऑप्शन मिलता था कि वो गर्भवती महिला कितनी महीनों की गर्भवती है, उसको यहाँ पे सिलेक्ट करके हम लोग भर लेते थे। लेकिन वो ऑप्शन यहाँ से फ़िलहाल के लिए हटा दिया गया है। वो ऑप्शन आप लोग यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। अब जो भी आप, आप लोगों से जानकारी पूछी जाएगी यहाँ पे वो जानकारी आप लोगों को भरनी है और यहाँ पे एल एम पी डेट डाल देनी है और यहाँ पे सबमिट कर देनी है। इस प्रकार से आपका न्यू रजिस्ट्रेशन हो जाएगा और यहाँ पे ये ऑप्शन जो है उसको हटा दिया गया है। और चलिए हम आपको इसके बाद तीसरे और चौथे अपडेट की जानकारी दे देते हैं। तीसरा और चौथा अपडेट क्या आया है। जैसे कि यहाँ पे हम लाभार्थी वाले पे क्लिक करते हैं और तीसरे अपडेट की ओर चलते हैं। जैसे कि तीसरा अपडेट यहाँ पे देख पाएंगे कि जो एडोलसेंट गर्ल्स का ऑप्शन था वो यहाँ पे हटा दिया गया है। जैसे कि कुछ ऐसे ज़िले हैं जहाँ पे जो एस्पिरेंशियल डिस्ट्रिक्ट में आप लोगों को देखने को मिलेंगे, बाकी जितने भी ज़िले हैं उन ज़िलों से यहाँ पे जो एडोलसेंट गर्ल्स का ऑप्शन है उसको हटा दिया गया है। ठीक है, ये आपका तीसरा अपडेट हो चुका। और चौथा अपडेट देख सकते हैं कि यहाँ पे जैसे ही आप लोग बेनिफिशरी वाली कैटेगरी को ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको जो भी मॉड्यूल्स है वो मॉड्यूल्स में काफ़ी चेंजेस देखने को मिलेंगे। ये लुक आप लोगों को काफ़ी अच्छा लगेगा। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं कि इमेज के साथ यानी कि पिक्चर के साथ जो भी कैटेगरी है उसको यहाँ पे दर्शाया गया है कि ये बच्चे वाली कैटेगरी है, इतने से इतने साल के बच्चे वाली ये कैटेगरी है। तो ये देखने में आप लोगों को काफ़ी अच्छा लगेगा। इस प्रकार से बहुत ही अच्छा ये मॉड्यूल को बनाया गया है, तैयार किया गया है। तो ये देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो इस प्रकार से यहाँ पे देख सकते हैं कि जो poshan tracker ऐप में जो न्यू अपडेट आया है इसमें ये सभी बदलाव आप लोगों को देखने को मिलेंगे। तो इस प्रकार से आप लोगों को चारों अपडेट के बारे में जानकारी मिल चुकी होगी। I hope आप लोगों को आज की ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को आप लोग लाइक करके शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।